आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक इंस्पिरेशन की, एक मोटिवेशन की। Om Prakash Choudhary, मैंने बहुत सारे IAS ऑफिसर्स की बायोग्राफी रिव्यू की है। मैंने किंजल सिंह की बात की थी, मैंने अशोक खेमका की बात की थी, कनन गोपीनाथन की बात की थी, और आज हम एक और IAS ऑफिसर की बात करेंगे, op chaudhary. दोस्तों कमाल का काम रहा है, छत्तीसगढ़ के पहले IAS ऑफिसर जिन्होंने इतना बेहतरीन काम किया कि इनको अवार्ड मिल गया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, स्ट्रगल किया है। अगर ये IAS निकाल सकते हैं, देश का सबसे बड़ा exam निकाल सकते हैं, तो इस दुनिया में सब कुछ पॉसिबल है। इतना स्ट्रगल करके अपनी ज्ञान की बदौलत पूरी दुनिया को झुका दिया अपने सामने। तो आज हम op chaudhary की बात करेंगे। बहुत ही ज्यादा इंस्पायरिंग स्टोरी है दोस्तों। इनके बहुत सारे इंटरव्यूज अवेलेबल हैं, ये अपनी स्ट्रैटेजी भी शेयर करते रहते हैं कि कैसे IAS exam की तैयारी करें, तो वो मैं रिकमेंड करूंगा आप जरूर देखें। फिलहाल इस लेक्चर में हम इनकी बायोग्राफी और इनके स्ट्रगल्स को देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। Happy Holi to all of you in advance. दोस्तों हमारे सारे कोर्सेज पे 70% डिस्काउंट है, आप हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं, वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। और, और अब मैं ट्विटर पे भी आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, आप मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों op chaudhary की बात करें तो 2011 में ये डिस्ट्रिक्ट collector बने थे दंतेवाड़ा के, लेकिन 2005 में इन्होंने यूपीएससी का exam निकाला था। भैया वन ऑफ द टॉपर थे ये। आप इनके इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस सुनिएगा, मजा आ जाएगी। op chaudhary की सबसे बड़ी बात यह है कि ये ह्यूमरस बहुत है, ठीक है। आप इनके जब इंटरव्यूज देखेंगे तो बहुत ही हंसते खेलते चीजों को बताते हैं, ऐसा लगता है सब कुछ बहुत आसान है, लेकिन एक्चुअली में बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ता है, ठीक है। चलिए इस पे तो हम बाद में आते हैं, लेकिन फिलहाल पहले हम इनकी एपिक जर्नी की बात करते हैं, ठीक है। तो अगर op chaudhary की बात करें दोस्तों, तो इनका जन्म छत्तीसगढ़ के एक छोटे से गांव में, बैंक गांव में हुआ था दोस्तों, और वहां तक, वहां पे ही इन्होंने अपनी 12वीं तक की जो एजुकेशन है वो पूरी की है। इनके पिताजी की अगर बात करें तो वो प्राइमरी टीचर थे, लेकिन दोस्तों स्ट्रगल जो है वो op chaudhary की लाइफ में बहुत कम उम्र से ही शुरू हो गया। 8 साल के थे op chaudhary जब इनके पिताजी का देहांत हो गया। इनके पिताजी इनको छोड़ के चले गए। अब पिताजी थे सरकारी जॉब में तो पेंशन आएगी। पेंशन के लिए अपनी माता कौशल्या के साथ कलेक्टोरेट ऑफिस के बार बार चक्कर काटते थे। एक चीज यहां पे op chaudhary ने ऑब्जर्व की कि यहां पे जो collector है वो कुछ भी बोलता है उसके कहने से सारे काम हो जाते हैं। दोस्तों हर इंसान की लाइफ में कोई ना कोई मोटिवेशन होता है, कोई ना कोई इंस्पिरेशन होता ही है, और कुछ कुछ ऐसे इवेंट होते हैं जो उनकी लाइफ को चेंज कर देता है। op chaudhary की लाइफ में ये जो इवेंट हुए ये इनकी लाइफ को चेंज करने वाला था, क्योंकि इनको पता चला कि एक ऐसा पद भी है जिसको लेने से सारे काम आसान हो जाते हैं। काम आसान का मतलब है कि यहां पे जो भी collector बोल रहा है उसके बस एक बोलने से, एक साइन से सारे काम आसान हो रहे हैं। तो यहां पे op chaudhary ने मन बनाया कि भैया ये कौन सी पोस्ट है, पता चला ये IAS की पोस्ट है, भारत का सबसे प्रतिष्ठित exam और सबसे बड़ा exam, इनफैक्ट पूरी दुनिया का सबसे बड़ा exam IAS की पोस्ट है। इसके लिए तैयारी करेंगे, रिसर्च की दोस्तों, पूरा कैसे IAS को बन, मतलब कैसे IAS बने, डिस्कशन किया। बारहवीं के बाद से ही इन्होंने IAS की तैयारी शुरू कर दी दोस्तों। ये बहुत अच्छी बात है। कम उम्र में अगर आप IAS की, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपके लिए कमाल हो जाएगा। जब तक आप ग्रेजुएट होंगे तब तक आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी, और यही op chaudhary के साथ हुआ। लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि भैया ये तो छत्तीसगढ़ से आते हैं। अब ज्यादातर क्या है, आप देखेंगे भारत के जो बड़े शहर है वहां पे ही IAS की कोचिंग होती है, और ज्यादातर जो IAS के लिए बच्चे हैं वो न्यू दिल्ली भागते हैं, क्योंकि यहां पे बेस्ट कोचिंग, सारे मटेरियल्स आपको यहां पे मिल जाएंगे। अब छत्तीसगढ़ जैसा, हालांकि राज्य तो बहुत बड़ा है, लेकिन छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद की प्रॉब्लम है दोस्तों, इतना डेवलप्ड नहीं है, रिसोर्स कर्ज। झारखंड, छत्तीसगढ़, यहां पे कितने खनिज मिलते हैं, देश के 70% खनिज मिनरल्स यहीं पे मिलेंगे, लेकिन रिसोर्स कर्ज्ड एरिया है, यहां पे डेवलपमेंट नहीं है उतना ज्यादा। तो प्रॉब्लम यह है कि यहां पे रह के कैसे पढ़ाई करें। आपको बता दूं कि जब ये 12वीं तक पढ़ते थे तो इनका जो सरकारी स्कूल था उसकी अभी हालत बहुत खराब थी, खपरेल वाली छत थी जिससे हमेशा पानी टपकता रहता था, एक ही टीचर था जो सारे सब्जेक्ट पढ़ाता था। 12वीं में मैथ्स की खाली 4 क्लासेस हुई, लेकिन उसके बावजूद जबरदस्त मार्क्स आते थे दोस्तों। और इनके किसी सब्जेक्ट में अगर मार्क्स कम रहते थे तो सीधा कोर्ट चले जाते थे कि मेरे मार्क्स कैसे कम रह गए। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थे op chaudhary अगर हम बात करें। और ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ये ऐसा नहीं है कि जन्मजात था, मेहनत से आया था। जिस इंसान ने स्ट्रगल इतनी छोटी सी उम्र से देखा हो और उसके पास पढ़ाई के अलावा कोई और चारा नहीं हो, वैसे 99% लोगों के पास एक क्या 1% से भी कम आंकड़ा होता है जो चांदी का चम्मच लेके पैदा हुए होते हैं, लेकिन उनको, उनको भी मेहनत करनी होती है। बाकी जो 99% है ना, उनके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही चारा रहता है, ज्ञान, पढ़ाई, और कोई चारा है ही नहीं। और यही बेस्ट है भैया, ज्ञान योग से तो मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है, ठीक है। तो यहां पे ज्ञान के रास्ते पे ऐसा चले कि पीछे मुड़ के कभी भी op chaudhary ने नहीं देखा।
उसके बावजूद बारहवीं में बहुत अच्छे नंबर आए, लेकिन अब बनना है IAS, सपना तो IAS का है, collector बनना है। अब उसके लिए क्या करें, कहीं ना कहीं जाना होगा, गांव से निकलना होगा। तो गांव से निकले और भिलाई शिफ्ट हो गए। अब भिलाई शिफ्ट हो गए, लेकिन वही चीज है, रिसोर्सेज नहीं मिलते थे, ठीक है। कहां से मटेरियल लेके आए? देखिए आज तो ऑनलाइन का जमाना है, ठीक है, 2016 2017 की बात करें तो ये जो रेवोल्यूशन आया है, अब सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है। आप गूगल करेंगे आपको सारी किताबें मिल जाएंगी। अगर आपके पास लैपटॉप है और कंप्यूटर है, जो कि लगभग लगभग हर घर में आजकल मिल ही जाएगा, तो आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। लेकिन उस समय ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। तो करते क्या थे, ये दिल्ली आते थे, दिल्ली आते थे, कभी बस में बैठ के, कभी ट्रेन में, जनरल में आ रहे हैं, और बहुत दिक्कत होती थी। दिल्ली भी आते थे तब भी इनको कुछ अता पता नहीं रहता था कि कैसे क्या करना है, कहां पे किताब मिलेगी। तो ये जो स्ट्रगल था ना, इसी ने ही op chaudhary को बनाया। लाइब्रेरी भी कोई बहुत अच्छी नहीं थी भिलाई में, ठीक है, कि ऐसा हो कि हम यहां पे बहुत सारी किताबें पढ़ लें, लेकिन दिल्ली जाते थे, वहां से मटेरियल्स लेके आते थे, और ग्रेजुएशन तक दोस्तों यही चला, ठीक है। पहले साल तो ग्रेजुएशन में ये कॉलेज गए, लेकिन बाकी दो साल तो कॉलेज भी नहीं गई। इन्होंने अपने आप को एक रूम में बंद कर लिया और वहां पे इन्होंने जबरदस्त तरीके से पढ़ाई की। उसके बाद दोस्तों ग्रेजुएशन के बाद कुछ टाइम के लिए दिल्ली शिफ्ट हुए, क्योंकि जब इनको लगा कि हाँ अब दिल्ली जाने का सही समय है, मुझे तैयारी करनी है, एक टाइम पे तो आपको जाना ही पड़ता है दिल्ली, ठीक है, जब आपको लगता है कि मेरी तैयारी बहुत ही जबरदस्त है, तो op chaudhary भी दिल्ली गए और वहां पे भी बहुत दिक्कत हुई, पैसे ज्यादा थे नहीं, आमदनी का कोई सोर्स है नहीं। अच्छा, इनको पढ़ाई के लिए भी यहाँ पे इनकी जो बड़ी बहन है उन, उन्होंने बहुत ज्यादा प्रेरित किया, लेकिन बड़ी बहन का भी साया बहुत ही जल्द इनके सर से उठ गया और यह भी बहुत बड़ा शौक था, ठीक है, इनके लिए। तो इतना ज्यादा कमाई का सोर्स तो है नहीं, तो क्या करेंगे, ठीक है। ये कब्रिस्तान के पास रहते थे दिल्ली में, एस्बेस्टस की छत के नीचे रहते थे और वहां पे बैठ के पढ़ाई करते थे। मई जून की गर्मी, एस्बेस्टस की छत, लेकिन उसके बावजूद पढ़ाई करते रहते थे। फर्क नहीं पड़ता था कितनी गर्मी कितना पसीना, बस पढ़ते रहते थे। देखते ही देखते यूपीएससी का exam आ गया। इनका ऑप्शनल था पब एड, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, पब एड इनको ऑप्शनल था। तो पब एड से इन्होंने पहली बार जब अटेम्प्ट दिया तो उसमें रह गए, ठीक है। प्री हुआ, मेंस, मेंस में नहीं हो पाया, बारह मार्क्स से रह गए, ठीक है। तब इन्होंने अपना ऑप्शनल चेंज किया और हिंदी लिटरेचर लिया, और हिंदी से जब इन्होंने दूसरा अटेम्प्ट दिया, दूसरा इनका प्री बहुत अच्छा नहीं हुआ था। अब आपको पता है ना, यूपीएससी में पहले Prelims होता है, उसके बाद आपका Mains होता है, फिर इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो उसके बाद हम देखते हैं कि जब इन्होंने दूसरा अटेम्प्ट दिया, प्री इनका बहुत अच्छा नहीं हुआ था, इनको लगा शायद इस बार भी मेरा नहीं होगा, लेकिन हो गया इनका। प्रीलिमिनरी exam इन्होंने निकाल लिया और उसके बाद Mains में इतनी जबरदस्त मेहनत की कि इनका सिलेक्शन हो गया। इंटरव्यू में तो कमाल, इंटरव्यू का जो पैनल था वहां तो इनसे साफ साफ पूछ लिया था कि मान लीजिए।
कि अगर आपको आपके ही होम कैडर मिल जाता तब आप क्या करेंगे, तो इन्होंने बहुत हंसते हंसते जवाब दिया था कि मैम एक्चुअली होम कैडर मिलता नहीं है। तो यहाँ पे op chaudhary बताते कि अगर आप इंटरव्यू में इस तरीके के लिमिट में रह के जोक्स क्रैक कर सके और अगर आप पैनल को हंसा दे तो कमाल हो जाएगा। इसीलिए op chaudhary ने कमाल किया और ऑल इंडिया रैंक होल्डर थे दोस्तों, टॉपर थे। एक इसमें और इवेंट हुआ दोस्तों, एक बार क्या हुआ था कि जब op chaudhary बहुत ज्यादा IAS से ऑब्सेस्ड थे और IAS ही उनको दिख रहा था, तो मसूरी गए। अब आपको पता ही है लपसन्ना, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी, तो ये IAS की एकेडमी है जो कि मसूरी में है। वहां पे जो IAS सिलेक्ट होते हैं उनकी ट्रेनिंग होती है। तो कैसा है वो इंस्टीट्यूट ये देखने के लिए चले गए op chaudhary मसूरी। इतनी दूर से गए, पैसा भी नहीं था उस समय जेब में, लेकिन चले गए, चलो कोई दिक्कत नहीं है, एक बार अपने सपने जहां पूरे होते हैं वो देख तो ले जगह। बाहर गार्ड खड़ा था और गार्ड ने op chaudhary को अंदर घुसने तक नहीं दिया, ठीक है, अंदर देखने तक नहीं दिया। अब इसमें गार्ड की कोई गलती नहीं, गार्ड अपनी ड्यूटी कर रहा था। लेकिन ये जो इवेंट था, एक और बहुत बड़ा इवेंट, op chaudhary ने सोच लिया कि एक दिन इसी इंस्टीट्यूट में आऊंगा, यहां पे ही आऊंगा और इस बार सिलेक्शन लेके आऊंगा, और ये जो गार्ड अभी मुझे घुसने नहीं दे रहा है ये मुझे सलाम ठोकेगा। और उसके बाद इन्होंने तैयारी की और सिलेक्शन लेके आए। और लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी में दोस्तों आपको बता दूं कि ये गोल्ड मेडलिस्ट थे। जिस पबैड की वजह से इनका मेंस नहीं निकला था, 12 मार्क्स से रुक गया था। अब भैया लाल बहादुर शास्त्री लपसन्ना में पबैड ही तो पढ़ाया जाता है, एडमिनिस्ट्रेशन। अब आप वैसे ही सारे सब्जेक्ट तो वैसे ही पढ़ के आ गए, बस आपको और ज्यादा रिफाइन किया जाता है। तो वहां पे इनको गोल्ड मेडल मिला। हिंदी, सबसे बड़ी बात, हिंदी माध्यम के छात्र हैं ये, अंग्रेजी नहीं। देखिए हिंदी और इंग्लिश में डिफरेंस तो है, ये तो आप मानेंगे। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन भाषा नहीं है। यहां पे op chaudhary ये बताते हैं कि लॉर्ड मैकॉले, देखिए मैंने पूरी मॉडर्न हिस्ट्री कवर किया, आप देखिएगा मैकॉले कमीशन और सब कि किस तरीके से 1833 में मैकॉले कमीशन आया और जो भारत का पूरा एक सिस्टम चल रहा था उसको बदल दिया और उसको मॉडर्न सिस्टम से रिप्लेस कर दिया, वो अभी तक चला आ रहा है। तो यहां पे op chaudhary भी बताते हैं कि भाषा सीखना तो सीख है, अंग्रेजी सीखो लेकिन अंग्रेजियत से दूर रहो। जिस तरीके से जिसको इंग्लिश आती है उसको तो सबसे बड़ा स्टेटस, उसका सबसे बड़ा भैया समाज में वो सबसे बड़ा, भले ही उसको एक पैसे की नॉलेज ना हो, ये चीज नहीं होनी चाहिए। अब IAS कभी भी डिस्क्रिमिनेट नहीं करता है। यूपीएससी का जो exam होता है वो हिंदी और इंग्लिश में कभी डिस्क्रिमिनेट नहीं करता है, लेकिन तब भी 95 से 96% जो सिलेक्शन है वो इंग्लिश माध्यम, अंग्रेजी माध्यम के छात्रों के होता है। ऐसा इसलिए होता है, मटेरियल्स, समझ रहे हैं, मटेरियल्स का अभाव। दोस्तों देखिए, जैसे मैं आपको अपना ही एग्जांपल बताता हूं कि मान लीजिए कि अगर मैं IAS की तैयारी कर रहा हूं, यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूं, ठीक है, वैसे मैं नहीं कर रहा हूं यूपीएससी की तैयारी, तो कोई आर्टिकल आया ईरान पे, मैंने गूगल पे डाला वॉशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स, मैंने पढ़ लिया। बहुत सारे मटेरियल्स उपलब्ध है दोस्तों, यूरोप का जो मीडिया है वो अच्छा है, तो बहुत सारे जर्नल्स उपलब्ध है जिससे मैं इंटरनेशनल रिलेशन समझ सकता हूं, इंडिया टुडे के जिसके मैं इंटरनल सिक्योरिटी समझ सकता हूं, लेकिन हिंदी में ये सारी चीजें नहीं उपलब्ध है। वॉशिंगटन पोस्ट हिंदी में थोड़ी ना आएगा या द हिंदू हिंदी में थोड़ी ना आएगा, तो इसलिए ये आप डिफरेंस देखने को मिलते, ये डिफरेंस देखने को मिलता है। और जो हमारे गांव के बच्चे हैं जिनको IAS बनना है वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लैक कर जाते हैं, लेकिन अब चीजें बहुत ज्यादा सही हो रही हैं। अब तो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट आ गई है जो स्पेशली हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है। लेकिन op chaudhary ने इस exam को ये हिंदी पढ़ के निकाला, हिंदी लिटरेचर इनका सब्जेक्ट और पूरी इनकी पढ़ाई हिंदी में रही है और टॉपर रहे हैं, तो ये तो हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए इंस्पिरेशन है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों 2005 में इनको पोस्टिंग मिली और फिर 2011 में जब इनको collector बनना था, ठीक है, जब फाइनली collector बनने की बारी आई तब पूछा कि कौन सा जिला चाहिए चीफ मिनिस्टर ने, तो इन्होंने बोला सर मुझे दंतेवाड़ा चाहिए। अब दंतेवाड़ा उस समय नक्सलाइट मूवमेंट के लिए आज भी और उस समय भी, अब हिस्ट्री ऑफ नक्सल मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप जरूर देखिएगा। हिस्ट्री ऑफ कम्युनिज्म, नक्सलबारी से कैसे वो नक्सलाइट मूवमेंट शुरू हुआ, रेड कॉरिडोर क्या, वो सब मैंने कवर किया हुआ है। तो यहां पे op chaudhary ने बोला कि मुझे दंतेवाड़ा चाहिए, ठीक है, ट्रांसफर भी नहीं मांगूंगा, वादा है आपसे, आप मुझे ये वाला जो रीजन है, जिला है, वो दे दीजिए। इनको दे दिया क्योंकि टॉपर थे और बहुत ही बढ़िया काम रहा था इनका। अब उसके बाद जब ये दंतेवाड़ा गए दोस्तों, तब इन्होंने कमाल के काम किए। वहां पे जब इन्होंने जाके देखा, एक तो लोगों का विश्वास नहीं है, ऊंच नीच कास्ट सिस्टम ये सब नहीं है। प्रॉब्लम क्या थी यहां पे op chaudhary ने यह ऑब्जर्व किया कि प्रॉब्लम थी लोग अनअवेयर हैं, स्कूल्स नहीं है अच्छे, बच्चे पढ़ते नहीं है, लोगों को कानून के बारे में नहीं पता है, तो बेसिकली लोग अनअवेयर हैं और गरीबी भी एक बहुत बड़ी वजह है। तो एक बार क्या हुआ कि op chaudhary जब शुरू शुरू में पोस्टिंग लेके गए थे तो op chaudhary के ऊपर पर्चे फेंके जाते थे कि op chaudhary को जिंदा नहीं छोड़ेंगे और ये सब, आप पूरा नक्सलाइट बेल्ट है वो, तो आपको सतर्क लेने की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो op chaudhary के ऊपर बहुत सारे पर्चे फेंके जाते थे कि आप बचेंगे नहीं और आप निकलेंगे, आपको जान से मार देंगे, उड़ा देंगे। तो एक बार क्या हुआ कि भैया collector है, सबसे बड़ी पोस्ट है, तो पूरी ताकत ही collector के पास रहती है। तो पुलिस स्टेशन ने क्या किया, पुलिस वालों ने जिन्होंने op chaudhary के पे पर्चे फेंके थे, जिस गांव से वो फेंके गए थे, उन सारे लोगों को उठा के जेल में बंद कर दिया। op chaudhary को यह बात पता चली, वो गए पुलिस स्टेशन, उन्होंने कहा सबको छोड़ दो, और सबको छुड़वाया और बाकायदा फिर उनसे बातचीत की कि एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या है। तब यहां पे उन्होंने बताया कि सर प्रॉब्लम है, हमारे पास जमीन नहीं है, तो op chaudhary ने उनको पट्टा दिलवाया, ट्यूबवेल दिलवाया और बहुत सारी जो उन्होंने मांगे मानी, कमेटी हॉल दिलवाया, वो जो उन्होंने मांगे op chaudhary के सामने रखी, सारी चीजें मान ली op chaudhary ने। बस इसके बाद खेल खत्म।
लोगों की गुड बुक्स में आ गए और उसके बाद रिफॉर्मेशन शुरू हुआ। पढ़ने के लिए कोई प्रॉब्लम, पढ़ने के लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी, तो नए नए इनिशिएटिव इन्होंने लॉन्च किए इसी रीजन में ताकि बच्चे पढ़ सके। ड्रॉप आउट्स बहुत ज्यादा थे छत्तीसगढ़ में, ड्रॉप आउट्स का रेट कम हुआ दोस्तों, आई थिंक पचास परसेंट से सीधा तेरह परसेंट पे गिर गया। लोग पढ़ने लगे, छू लो आसमान हो गया और तमन्ना जैसी स्कीम हो गई। ये सारे जो इनिशिएटिव थे ये कमाल के थे, ठीक है। और ये अब तो फैल रहा है। लाइवलीहुड स्कीम जहां पे वोकेशनल ट्रेनिंग होती है, चलिए मैं आपको सिलसिलेवार से बताता हूं। सबसे पहले तो नन्हे परिंदे, जिसमें पांचवी तक की जो शिक्षा है वो मिलेगी। ये भी op chaudhary का इनिशिएटिव था, ठीक है, कि जो बच्चे हैं पांचवी तक की शिक्षा चाहिए उनको, तो हम देखते हैं कि उनको ये सारी जो शिक्षा है वो मिलेगी। उसके बाद दोस्तों छू लो आसमान और तमन्ना, इसमें क्या है कि ग्यारहवीं बारहवीं की आपको कमाल की एजुकेशन मिलेगी, बहुत ही बेहतरीन आपको एजुकेशन मिलेगी, साइंस टेक्नोलॉजी, और उसमें सबसे बेहतरीन टीचर्स को लेकर आए op chaudhary. जो भी बेहतरीन दंतेवाड़ा के बेहतरीन टीचर्स थे, इनफैक्ट छत्तीसगढ़ के बेहतरीन टीचर्स थे, उनको लेके आए कि आपको बच्चों को पढ़ाना, उन बच्चों को पढ़ाना जिनके पास कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो ये चीज है। और जो कैंपस है उनका नाम किसके नाम पे है? जेसी बोस, सीवी रमन, कल्पना चावला, एपीजे अब्दुल कलाम, इन सब के नाम पे जो प्रोमिनेंट इंडियन साइंटिस्ट और मैथमेटिशियन है, इनके नाम पे है सारी जो कैंपस बनाए गए हैं, ठीक है। ये इसलिए था ताकि इस रीजन को भी डेवलप किया जा सके। भारत में टैलेंट की कमी थोड़ी ना है। अगर मान लीजिए op chaudhary कलेक्टरेट के ऑफिस नहीं गए होते और उनके मन में IAS का ये सपना नहीं आया होता, तो शायद op chaudhary कोई बहुत सक्सेस नहीं होते, उनको कोई जानता भी नहीं। लेकिन op chaudhary देखिए, उन्होंने अपने टैलेंट को यूज किया, तो ऐसे कितने बच्चे होंगे जो अपने टैलेंट को यूज कर सकते हैं और कितना कुछ कर सकते हैं। तो इसलिए ये सारे इनिशिएटिव जो है वो लिए गए ताकि रिसोर्सेस की कमी ना हो, बच्चे पढ़ते रहें। और कमाल हुआ दोस्तों, बहुत सारी फैमिलीज जो कभी अपने बच्चों को स्कूल तक नहीं भेजती थी, वो सब बच्चों को स्कूल भेजने लगी और बच्चे यहां पे पढ़ने लगे, टॉप करने लगे। कोचिंग जाने को की अब आपको दिल्ली में जरूरत नहीं है। लाइब्रेरी की प्रॉब्लम थी, इन्होंने नालंदा लाइब्रेरी बना दी, वर्ल्ड क्लास लाइब्रेरी, ठीक है ना। आई थिंक रायपुर में शायद उसको बनाया गया है, वर्ल्ड क्लास लाइब्रेरी है, सारे रिसोर्सेज मिलेंगे, twenty four into seven, indoor outdoor कहीं पे भी पढ़ सकते हैं, अड़तालीस सीसीटीवी कैमरे, पूरा सर्विलांस, पढ़ने के लिए चौबीसों घंटे। लाइब्रेरी को तो वैसे भी चौबीसों घंटे खुले रहना चाहिए, ठीक है। तो चौबीसों घंटे पढ़िए, किताबों का भंडार है वहां पे, जो पढ़ना हो पढ़िए, ताकि कोई भी इंसान जो है या कोई भी बच्चा जो है वो अपने सपनों को पैसे की वजह से ना मार रहे या किताबों की अभाव की वजह से ना मारे। तो ये सारे काम जो है, ये सारे इनिशिएटिव जो है, इसमें लाइवलीहुड मिशन दोस्तों, लाइवलीहुड मिशन, इसमें किसी के पास डिग्री हो चाहे ना हो, उसको वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाएगी। वोकेशनल ट्रेनिंग क्या, अब मान लीजिए कोई इंसान नहीं पढ़ा लिखा है, उसने फर्स्ट नहीं किया, फिफ्थ नहीं पढ़ा, दसवीं नहीं पढ़ा, तो आओ वोकेशनल ट्रेनिंग करो। दंतेवाड़ा में प्रॉब्लम बहुत ज्यादा थी, यहां पे प्लम्बर नहीं थे, यहां पे इलेक्ट्रीशियन नहीं थे, ठीक है। तो हम वोकेशनल ट्रेनिंग कराएंगे ताकि आप अपने आप को भी डेवलप कर सके और स्टेट को भी डेवलप कर सके।
लेकिन ये भी यहां पे भी सफर आसान नहीं था, इतनी जब धमकियां मिलती थी तो डर तो गए थे कहीं ना कहीं। op chaudhary बताते थे, बताते हैं op chaudhary कि मैं अपने बेड के नीचे ए के फोर्टी सेवन रख के सोता था और काफी अनप्रेडिक्टेबल था कि कहीं से काफिला जा रहा है तो कहीं से मुड़वा देता था। क्यों? क्योंकि दोस्तों छत्तीसगढ़ और ये जो पूरा रेड कॉरिडोर है, यहां पे कभी भी हमले हो सकते हैं, माइंस बिछी रहती हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ किया op chaudhary ने और उसके बाद अभी रुके नहीं है ये, 2018 में इन्होंने इस्तीफा दे दिया। 2011 में इनको मिनिस्टर अवार्ड मिला for excellence in public administration, जो इन्होंने इनिशिएटिव लिए। और उसके बाद 2018 में इन्होंने इस्तीफा दे दिया, IAS की नौकरी छोड़ दी। 13 साल IAS रहे, छोड़ दी नौकरी। और बीजेपी की तरफ से इन्होंने चुनाव लड़ा करसरिया सीट से, लेकिन हार गए। बट कोई दिक्कत नहीं है, हार भले ही गए, लेकिन वही ना, हार के जीतने वाले को बाजीगर कहता। अभी तो करियर शुरू हुआ है और हार तो सबको, बड़े बड़े नेताओं की शुरुआती हार से होती है, जितने भी बड़े बड़े लीडर्स हैं। तो अभी तो way to go for op Chaudhary. और इस समय ये ब्यूरोक्रेट नहीं है, जैसा कि मैंने बताया 2018 में इन्होंने इस्तीफा दिया, इस समय ये पॉलिटिशियन है। रमन सिंह का इनको ब्लू आइड बॉय बोला जाता है। रमन सिंह जो कि छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, उनके फेवरेट है op chaudhary, बहुत ज्यादा करीब। इनफैक्ट जब बीजेपी ज्वाइन करवानी थी op chaudhary को, तो रमन सिंह op chaudhary को खुद लेके गए थे दिल्ली और अमित शाह के सामने पार्टी ज्वाइन कराई थी। लेकिन फिर इलेक्शन जब हुआ तब op chaudhary सीट से हार गए। तो अभी तो बहुत सारे काम और भी करने op chaudhary को। तो ये कहानी थी दोस्तों, आई होप आपको पसंद आई होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.